अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम Asad Toor Uncensored में। आज मैं आपको मालूम है एक थोड़े वो वक्फे के बाद आ रहा हूँ, इतने अरसे से सेंसर हुआ हुआ था नहीं था, लेकिन वो उसकी वजह थी कि मैं आ, Karachi गया हुआ था, आपको मालूम है। आ, तो उस सिलसिले में एक कॉन्फ्रेंस थी जिसमें मुझे इनवाइट किया गया था as a speaker. Freedom Press Unlimited की वो कॉन्फ्रेंस थी, नीदरलैंड की ऑर्गेनाइजेशन है। इन्होंने सी ई जे जो आई बी ए का एक इदारा है उसके साथ मिलकर इन्होंने कॉन्फ्रेंस की थी और यहाँ पर आदिल जवाद साहब इसको देख रहे थे, तो वो एक तो अटेंड की और इसके अलावा एक आपको मालूम है एक फ्रिवलस सा एक इंतहाई मज़का खेज़ किस्म का मुकदमा जो आ, वो एग्जैक्ट वालों ने मेरे ख़िलाफ़ दायर किया था। ये शोएब शेख साहब का जो सॉफ्टवेयर हाउस है, बड़ा ही इंतहाई शर्मनाक और मज़का खेज़ मुकदमा है। तो जालसाजों ने मुकदमे में भी जालसाजी की इस शोएब शेख ने, जाली डिग्रियां बेचने वाले इस एग्जैक्ट ने, और फिर इनके हैट्स ऑफ टू मुइज़ जाफरी साहब जिन्होंने एज़ यूजुअल मेरे तमाम दीगर, जिस तरह Islamabad में वकला मेरा फ्री मुकदमा लड़ते हैं, यहाँ पे मुइज़ जाफरी साहब मेरा मुकदमा फ्री लड़ रहे थे। बड़े वकील हैं और उसके बावजूद इतने बड़े वकील हो के वो एक मेरे जैसे मामूली से क्लाइंट के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट उन्होंने इतनी मेहनत से पिटीशन तैयार की कि कभी आप पिटीशन पढ़ें, आप एग्जैक्ट वालों का मुकदमा पढ़ें जिसमें उन जज साहब ने मेरे वारंट लोअर कोर्ट से जारी कर दिए थे, और फिर आप मुइज़ जाफरी साहब की पिटीशन पढ़ें जो उन्होंने Sindh हाई कोर्ट में दायर किया है, तो आपको फ़र्क पता चलेगा जालसाजी का और एक काबिल वकील का। और उस पिटीशन को अगर पढ़ें तो शोएब शेख साहब, मुझे हम इस बात पर हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि शोएब शेख साहब का गैरत से, शर्म से और हलाल की कमाई से कोई ताल्लुक नहीं है, वरना हो सकता है ख़ुदकुशी कर लेते जो जिस तरह से उनके चीथड़े बखेरे हैं उस पिटीशन के अंदर मुइज़ जाफरी साहब ने। लेकिन शुक्र है, शुक्र है, सबको शुक्र अदा करना चाहिए कि शोएब शेख साहब का गैरत से कोई ताल्लुक नहीं है, शर्म से कोई ताल्लुक नहीं है, ना हलाल कमाते हैं, ना हलाल खाते हैं, ना हलाल लगाते हैं। तो आ, इसलिए लेकिन बल्कि मैं तो आ, आपको सच बताऊं, मैं शोएब शेख साहब को एक लेटर ऑफ thanks भी लिखना चाहता हूँ मुझे, लेकिन उनका एड्रेस नहीं पता कहाँ पर लिखूँ, तो मैं इस वीलॉग में उनको एक thank you बोल देता हूँ कि उन्होंने मेरे पर ये एक फ्रिवलेस एक उन्होंने मुकदमा दर्ज किया, आ, बिल्कुल झूठा। तो उसमें यह है कि अब आ, इसलिए मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उनकी वजह से मैं Karachi जाने का मुझे मौका मिला, आ, जो कि मैंने कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के लिए वैसे तो मैंने जाना था दिसंबर के इस महीने में, लेकिन मुझे फिर मैं नवंबर के आखिरी हफ्ते में चला गया और उस वजह से मुझे बहुत तमाम जो सियासी जमातें हैं, जो Karachi में बड़ी सियासी जमातें हैं, उनके एक से ज़्यादा रहनुमाओं से मिलने का मौका मिला, Karachi की सियासत को समझने का मौका मिला, Sindh की सियासत को समझने का मौका मिला। मुझे Karachi में जो सिक्योरिटी हुकाम है, जो इदारों के लोग हैं, उनसे मिलने का मौका मिला, Karachi की ब्यूरोक्रेसी से मिलने का मौका मिला, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग मेरी बेहतर हुई Karachi के बारे में। यहाँ से Islamabad से बैठ कर तो हम एक खबरों की बुनियाद पर तबसरा कर रहे थे, लेकिन ग्राउंड पे देख के बहुत कुछ समझने का मौका मिला और बहुत सी अंदर की खबरें मिली। और फिर उसके बाद मेरे जो दोस्त हैं उनसे मुझे मिलने का मौका मिला, मुझे अपनी सहाफ़ी बरादरी से मिलने का मौका मिला। तो इस पर मैं यकीनन शोएब शेख साहब को मुझे शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने एक वो झूठा मुकदमा फ्रिवलेस करवा के मुझे Karachi के विज़िट का मौका दिया था। तो मैं सोच रहा हूँ कि मतलब बाकी भी अगर कोई प्रोविंशियल कैपिटल्स में कोई एक आधा हो जाए तो ज़रा रौनक लगी रहेगी, मैं जाया करूँगा, घूम फिर के आ जाया करूँगा। मेरा क्या है, मैं तो गया भी था तो सारा वक्त मेरे वकील या मेरे दोस्त ही मुझे खिला पिला रहे होते थे। मेरा क्या है, मेरे तो तेरह चौदह दिन का ट्रिप था और मेरे तेरह चौदह दिन के जिसे कहते हैं खाने के पैसे बच गए, तो और जगहों पे भी आप मुझे खाना खिलवा दें, मेरा क्या रहता है। तो और इसके लिए मैं खुसूसी तौर पे शुक्रगुजार हूँ जो हमारा आ, Karachi आ, प्रेस क्लब है, जो मेरा घर है, क्योंकि मैं Islamabad प्रेस क्लब का मेंबर हूँ, Rawalpindi Islamabad union of journalist का भी मेंबर हूँ, सहाफ़ी हूँ, तो Karachi प्रेस क्लब भी मेरा ही घर है। तो उसमें जो आ, मुझे वहाँ की बॉडी ने बहुत अच्छा welcome दिया। पहले मुझे इरफानुल हक साहब ने समा टीवी की तरफ से वहाँ पर आ, welcome किया, हाई कोर्ट के रिपोर्टर्स ने बहुत अच्छा प्यार दिया मुझे जो Sindh हाई कोर्ट कवर करते हैं। आ, फिर इसी तरह दूसरी तरफ मुझे मूसा कलीम साहब और रज़ा हसन भाई वो लेके गए, उन्होंने बहुत मोहब्बत दी। वहाँ पर आगे जो बॉडी थी उन्होंने बहुत प्यार दिया। रिजवान भट्टी साहब ने मुझे ये शील्ड भी दी जो मेरे लिए बहुत बड़े ऑनर की बात है। और इससे अलावा इसके पहले भी जो Sindh वो Karachi की जो यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है उसकी तरफ से फ़हीम सिद्दीकी साहब ऑलरेडी मेरे लिए इस मुकदमे में सपोर्ट का ऐलान कर चुके थे और इस फ्रिवलेस मुकदमे के ख़िलाफ़ मजम्मत का ऐलान कर चुके थे और मेरे साथ खड़े हुए थे। फिर प्रेस क्लब ने बहुत प्यार दिया, वहाँ पर दीगर सहाफ़ी दोस्त बड़ी जो बॉडी के लोग थे बड़ी मोहब्बत से मिले। आई I really apologise, मुझे सबके ज़ुबानी नाम नहीं याद, तो फिर मैं सबके ये नहीं कर रहा कि मैं एक दो के ले लूँ बाकी के ना लूँ तो फिर ज़्यादती हो जाएगी। तो इसलिए मैं सिर्फ मैंने रिजवान भट्टी साहब का नाम लिया है जो सेक्रेटरी थे आ, आ, प्रेस क्लब के Karachi के। तो आ, मुझे बहुत प्यार मिला Karachi प्रेस क्लब में, मैं उन सब का दिली तौर पर मशकूर हूँ और एहसानमंद हूँ जितना इन्होंने मुझे मदद किया। इसके अलावा Karachi में आरफीन मेहदी साहब ने, रज़ा हसन भाई ने, नेमत खान साहब ने, ज़ियाउर रहमान भाई ने, आ, फिर आ, क्या नाम है, रियाज सुहेल भाई ने, और इमदाद सुमरो साहब ने, और कई इस तरह जो लोग हैं, फिर मैं नाम कईयों के भूल रहा हूँ। अंबर शमसी ने मुझे घर पे इनवाइट किया, शहबाज जाहिद, इरफान इसहाक भाई, मतलब एक लंबी लिस्ट है जिन्होंने बहुत टाइम और मोहब्बत दी। उसके अलावा जो मेरे परमानेंट जिसे कहते हैं होस्ट होते हैं, जिनके ऊपर मैं हमेशा जाके बोझ मैंने बनना ही बनना होता है, तो आ, वो आ, आपको पता है, फैसल चौधरी, मुस्तफ़ा चौधरी, मुर्तज़ा चौधरी, हुसैन दादा, आदिल जवाद, एहसन भाई और नॉर्बर्ट अलमायदा भाई, और इन सब ने, हैदर वहीद साहब ने बहुत टाइम दिया। सईद गनी साहब का खुसूसन मशकूर हूँ, उन्होंने मुझे Karachi में काफ़ी ज़्यादा मुझे हेल्प आउट किया जब मेरा स्टे था, तो इसलिए मैं इन सब लोगों का बहुत ही ज़ाती तौर पर मशकूर हूँ। सईद भाई ने बहुत पुरतकल्लुफ़ खाना भी खिलाया, तो उनका बहुत मशकूर हूँ। हैदर अली भाई का बहुत मशकूर हूँ, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त खाना खिलाया मुझे, निहारी आउटस्टैंडिंग। और इसके अलावा सलाउद्दीन अहमद साहब का बहुत मशकूर हूँ, Sindh हाई कोर्ट बार के फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने तो मुझे मुकदमे की पेशकश की थी कि मैं लड़ सकता हूँ। मैंने कहा मेरे पास बहुत अच्छे वकील मुइज़ जाफरी आ चुके हैं, इसलिए मैं I am in safe hands. और तो इस तरह बहुत मुलाकातें रहीं। जस्टिस मकबूल बाकिर साहब ने भी बहुत अच्छा खाना अपने घर पे इनवाइट करके दिया, रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकिर, उनका भी मैं बहुत मशकूर हूँ। तो बहुत अच्छा मेरा विज़िट रहा, मैंने बहुत इन्जॉय किया Karachi में, और इसीलिए मैं तो बहुत खुश आया हूँ Karachi से वापस। सलीम भाई ने Karachi में बहुत टाइम दिया, उन्होंने मुझे बहुत घुमाया फिराया। देर लाइक लिस्ट, अब मुझे नाम याद आ रहे हैं, पता नहीं मैं अगर किसी का मिस कर गया तो बाद में मुझे बड़ी शर्मिंदगी होगी कि मैं उनका नाम लेना भूल गया हूँ। तो there is a long list Karachi में जिन्होंने टाइम दिया। जिन पॉलिटिशियन से मैं मिला हूँ या जिन ब्यूरोक्रेट से या जिन सिक्योरिटी हुकाम से, उनका नाम मैं जान के नहीं ले रहा क्योंकि उनकी बताई हुई बातें हो सकता है कल को कहीं मैं किसी वीलॉग में यूज़ करूँ तो लोग गेस करने लग जाएंगे अच्छा नहीं ये इसको फ़लाँ ने बताई होगी, इसलिए वो मैं नहीं ले रहा। हाँ, खुर्रम हुसैन भाई ने बहुत आ, मुझे ज़बरदस्त टाइम दिया। I am really felt honoured उनके साथ बैठ के, क्योंकि मेरा फेवरेट वो, मैं इकॉनमी पे आ, तीन लोगों को बहुत रेगुलर पढ़ता हूँ, खुर्रम हुसैन साहब को, शहबाज राना साहब को और मेहताब हैदर साहब को। I really follow them, इनको पढ़ता हूँ और इनको पढ़ के ना शायद मेरी, क्योंकि economy is a very difficult subject, तो मेरी शायद वन परसेंट थोड़ी सी इकॉनमी की अंडरस्टैंडिंग आप कह लें कि शायद थोड़ी सी बेहतर होती है। अदरवाइज़ तो आई I am still, मैं इकॉनमी के ऊपर कोई ना मैं अथॉरिटी हूँ, ना मैं दावा करता हूँ, ना मेरी कोई समझ बूझ है। तो इन सब लोगों ने मुझे टाइम दिया, मैं इन सब का मशकूर हूँ। और अब मैं आता हूँ आज के टॉपिक्स की तरफ। एक तो जो नैब तरमीमी आ, जो बिल था, जो कानून में तरामीम की गई, उसके ख़िलाफ़ जो Imran Khan साहब ने जो चैलेंज कर रखा है सुप्रीम कोर्ट में, उसको उसको मुकदमे को मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस Umar Ata Bandial की सरबराही में तीन रुकनी बेंच, जिसमें मोअज़्ज़िज़ जस्टिस एजाजुल हसन और मोअज़्ज़िज़ जस्टिस मंसूर अली शाह भी शामिल हैं, ये तीन रुकनी बेंच उसको सुन रहा है। उसमें जो कुछ चीज़ें हैं बड़ी दिलचस्प हैं, कुछ स्वीपिंग रिमार्क्स दिए जा रहे हैं, ज़रा उसके ऊपर आज बात करेंगे। तो दूसरी जो चीज़ है वो एक आ, आपको मालूम है, थोड़ी पुरानी बात है लेकिन इस पर बात होनी चाहिए, जो राना सनाउल्लाह साहब जो अब आ, बरी हो गए हैं उस मुकदमे में, लेकिन उसमें क्या जो एएनएफ के मेजर जनरल आरिफ नियाज़ी हैं उनके खिलाफ इकदाम कत्ल की एफआईआर नहीं होनी चाहिए? क्या उनका कोर्ट मार्शल नहीं होना चाहिए? ज़रा इस पर भी बात करेंगे। और तीसरा, क्या Imran Khan साहब डिस्क्वालीफाई होने जा रहे हैं? ये बड़ी खबर है, इसके पर आपको बता देंगे आज कि क्या हो रहा है। तो देखिए, सबसे पहले आ जाते हैं हम जो आपको बताया था कि चलें राना सनाउल्लाह साहब से आगाज़ लेते हैं। देखिए ये कितना शर्मनाक है। सबसे पहले तो शहरयार आफरीदी को खुदा पूछे, जो खुदा की कस्में खाता रहा कि अल्लाह को जान देनी है, मैंने सबूत देखे हैं, मैंने वीडियोस देखी हैं, एक झूठ बोलता रहा वो शख्स, अल्लाह के नाम पे झूठ बोलता रहा, इतना नीच इंसान। आपको पता है ना जनरल मुशर्रफ, वो कीड़ा उधर जो पड़ा हुआ है, भगोड़ा गद्दार आमिर फांसी का मफरूर दुबई में, इधर मुख्तारा मई को कॉलें करके माफिया मांगता रहा है कि मैंने आपके खिलाफ बदजुबानी की थी, तो शायद इस वजह से अल्लाह मुझे अजाब दे रहा है कि आज ना मेरी जान निकल रही है ना मुझे मौत आ रही है, और मैं इधर इस दर्दनाक और इबरतनाक सूरत हाल का शिकार हो रहा हूँ। ये शहरयार अफरीदी जैसे घटिया झूठे फासिक लोग भी ऐसी का शिकार होंगे जो जनरल मुशर्रफ का शिकार है, क्योंकि इन्होंने भी कौम को अपने झूठ को बेचने के लिए अल्लाह की कस्में खाई। और फिर वो आरिफ नियाज़ी जो मेजर जनरल है, आरिफ नियाज़ी के आरिफ मालिक, अगर हमारी फ़ौज वाकई ये पॉलिटिकल है और वो मुजरिमों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करती, तो ये आरिफ नियाज़ी किस मुंह से, ये जो डीजी एएनएफ था मेजर जनरल, ये हमारे टैक्स पेयर के पैसों के सरकारी प्लाट, ज़रूरी रकबा, कमर्शियल प्लाट्स, बंगला, पेंशन और पर्क्स लेके जाएगा, फ्री मेडिकल की फैसिलिटीज। इसने एक, मैं छोड़िए वो पॉलिटिशियन राना सनाउल्लाह, इसने उनको कत्ल करवाने की कोशिश की। कत्ल किस तरह? आपको पता है ड्रग्स के केस में सजाए मौत होती है।
ठीक, आपने एक शख्स पर झूठी ड्रग्स डालकर उसको फांसी लगवाने की कोशिश की, तो ये आपने उसके कत्ल की कोशिश की राना सनाउल्लाह के। इसको तो फौरी तौर पे गिरफ्तार होना चाहिए, इसके खिलाफ एफ I R दर्ज होनी चाहिए इकदाम कत्ल की। इसको डालें हवालात में, इसको लगे पता राना सनाउल्लाह को किस तरह इसने मौत की कोठरी में छह माह रखा, फर्श पर सुलाया, मैट्रेस तक ना दिया उसको, कमर के दर्द का वो पेशेंट था। ये इतना घटिया ये डी जी एन एफ, इसको तो सबसे पहले टांगना चाहिए, इस नीच नस्ल के गलीज शख्स को नहीं छोड़ना चाहिए। ये मजाक बंद होना चाहिए हमारे साथ कि ठीक है जी मिट्टी पाओ जो हो गया हो गया, वो Imran Khan की ख्वाहिश थी नहीं जी, वो फलाने की ख्वाहिश थी जी, जनरल बाजवा ने कहा था जी उसकी तायीद थी। इस मेजर जनरल को टांगे ना, फिर बाद में इससे पूछे तुम्हारी तुमने किया किसकी ख्वाहिश पे, फिर जो कोलैबोरेटर थे उनको भी टांगे। फिर अब आ जाइए इससे आगे, अब वो है अब सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा चल रहा है, उसमें हमारे मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस Umar Ata Bandial कह रहे हैं कि क्या एक इनकम्प्लीट पार्लियामेंट जिसमें क्या कोई कानून साजी हो सकती है? पहली बात यह है कि आइन में कहीं पर लिखा पढ़ाने में मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस Umar Ata Bandial या असम्बली रूल्स में कहीं लिखा हुआ हमें पढ़ा दें कि जहां पर लिखा हो कि असम्बली में अगर इतना लोगों के हाउस में इतनी स्ट्रेंथ होगी तो वहां पर लेजिस्लेशन हो सकती है, वरना नहीं होगी। ये हमें पढ़ा दें, या कोई तरामीम हो सकती है कि नहीं हो सकती, ये हमें पढ़ा दें कहीं पे। दूसरी चीज, टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए होती है अगर आईनी तरमीम करनी हो, लेकिन ये कानून के अंदर तरमीम हुई है, ठीक है, इसके लिए सिंपल मेजॉरिटी काफ़ी थी, ज़रा हमें पढ़ा दें कहीं पे। फिर वो हमें ये बता दें कि जो PTI के अरकान हैं उनके तो इस्तीफे भी असम्बली में एक्सेप्ट ही नहीं हुए कौमी असम्बली से, तो वो टेक्निकली इस वक्त हाउस के बाइकआउट पर हैं, एब्सेंट हैं हाउस से। फाइनेंस बिल आपको पता है जो बजट कहलाता है, मनी बिल कहलाता है, आपको पता है बजट अगर कोई हुकूमत पास करवाने में नाकाम रहे तो उस हुकूमत को कौन एक दफ़ा एतमाद का वोट लेना पड़ जाता है, वरना उसका वज़ीर आज़म फारिग हो जाता है। इतना बड़ा वो मामला होता है मुल्क में आईनी तौर पे। वो बिल तक हर दफ़ा आप पिछले कई सालों से देख रहे हैं अपोजिशन बाइकाट कर देती है बजट इजलास का और हुकूमत एक तरफा तौर पे पास करती है उसको।
तो उस वक्त भी असम्बली से आप कह लें तकरीबन आधा या आधे के करीब अरकान गैर हाजिर होते हैं, बाइकआउट करके जा चुके होते हैं। तो फिर वो बजट कैसे आप पास तसव्वुर करते हैं? ज़रा मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल समझा दें मुझे। फिर आ रही है मोअज़्ज़िज़ जस्टिस एजाजुल अहसन है, वो कह रहे हैं कि ये तो सिर्फ अरकान असम्बली को ही नैब तरमीम से फ़ायदा हो रहा है। इतनी मतलब माजरत के साथ इतनी स्वीपिंग स्टेटमेंट। अभी पिछले दिनों मलिक रियाज के खिलाफ भी एक केस खारिज हुआ है, ठीक, क्या वो सियासतदान है? फिर इससे आगे आ जाइए, अगर अपने आप को फ़ायदा देने वाली मुबैना तौर पर तरामीम इतनी ही बुरी है, कानून साजी इतनी ही बुरी है सियासतदानों के लिए, तो Imran Khan साहब ने अभी हेलीकॉप्टर रेफरेंस में अपनी जान बचाने के लिए जो उन्होंने रिक्शे की तरह केपी का हेलीकॉप्टर पास इस्तेमाल किया था, अय्याशी की केपी सरकार के पैसे के हेलीकॉप्टर पे, जिसमें बकौल Imran Khan साहब की तुम्हारे बाप का पैसा है, तो क्या इनके खान साहब के बाप का हेलीकॉप्टर था जिसमें वो अय्याशी करते रहे? उसके उन्होंने केपी असम्बली से कानून मंजूर करवा के, बिल पास करवा के क्लीन चिट दिलवा दिया कि कोई सवाल ही नहीं कर सकता कि केपी सीएम का हेलीकॉप्टर कौन इस्तेमाल करता है, कैसे करता है, क्यों करता है। कहा ये कानून साजी दुरुस्त है मोअज़्ज़िज़ जस्टिस एजाजुल अहसन साहब? इसके ऊपर नहीं कोई नोटिस बनता। और यही कानून साजी करने वाला Imran Khan आपके आगे वफाकी हुकूमत की कौमी असम्बली की की हुई तरमीम को चैलेंज कर रहा है। कितनी बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन है कि जो चीज़ वो कह रहा है कि कौमी असम्बली में गलत हुई है, वही चीज़ वो खुद केपी असम्बली में कर रहा है अपने लिए। तो केपी असम्बली में जायज़ है लेकिन कौमी असम्बली में नाजायज़ है। हमारे मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान खुद फैसला कर दें। तो किस किस्म का ये हो रहा है। और फिर वो वो सहाफ़ी लिख रहे हैं आज, वो मैं आमिर अब्बासी साहब की ट्वीट पढ़ रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह सवाल Imran Khan के वकील से करते हैं, जवाबी रिमार्क्स जस्टिस एजाजुल अहसन देने लग जाते हैं। अच्छा मामला हो रहा है। फिर लोग कहते हैं कि ये तासुर क्यों कायम होता है, ये बात क्यों होती है, फ़लाँ क्यों बात होती है। हम मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान हैं हमारे, हमारा आप पर एतमाद है कि यूँ करेंगे तो फिर अवाम की नज़र में एतमाद शटर होता है। और जो अदालत होती है उसके पास तो जो इख्तियार होता है वो इख्तियार का डंडा चलता ही उसकी इखलाकी बरतरी की बुनियाद पर है, उसकी इम्पार्शियलिटी की बुनियाद पर है कि उसका जो तासुर होता है वो गैर जानिबदार का और इखलाकी बरतरी का होता है। लेकिन अगर इस तरह के स्वीपिंग रिमार्क्स माजरत के साथ और सवालात और फिर रिमार्क्स और जवाबात अगर दिए जाएंगे तो फिर हमारी अदालत की साख ही मुतासर होगी और हमें ये दुख होगा। मैं तो सुप्रीम कोर्ट को कवर करता हूँ, मैं तो उसको अपना घर तसव्वुर करता हूँ। अब ज़रा Imran Khan साहब के ऊपर आ जाते हैं। आपको मालूम है खान साहब ने जो घड़ियों वाला मामला किया है, उसमें वो जो हाथ से लिखे हुई रसीदें उन्होंने जारी करके जमा करा दी थी कि ये देखो मैंने घड़ी की दुकान वाले को बेची है, दुकान वाले की ये हाथ से लिखी हुई रसीद। खान साहब भी एक कतरी खाती लिख के लेके आगे हाथ से लिखा हुआ, ठीक है। उसके ऊपर जो मिस डिक्लेरेशन का केस था, फॉरेन फंडिंग का केस था, उसमें भी फैसला आया। फिर ये तोशा खाने के ऊपर जो स्पीकर ने जो रेफरेंस भेजा उसका भी नीचे फैसला आया और केस नीचे भिजवा दिया गया ट्रायल के लिए सेशन कोर्ट में। अब वहाँ पर फैसला महफूज हो गया, ठीक है। तो अब वहाँ से किसी भी वक्त फैसला मुतवक्के है और ये केस इतना कमज़ोर है खान साहब का, इसमें इतनी इन्होंने जालसाजी की हुई है इस केस के अंदर कि इसी वजह से अब वो डेस्परेट हुए और वो चाह रहे हैं कि असम्बलियाँ तहलील हो जाए। हम इस पर भी आपको बताएंगे असम्बलियों की तहलील का क्या मामला है, लेकिन इस केस के अंदर खान साहब का जाना ठहर गया और इसी वजह से खान साहब हर हाल में चाह रहे हैं कि 20 दिसंबर से पहले पहले हमने असम्बली Punjab डिसॉल्व करनी है और एक क्यास क्रिएट करना है। तो इस पर हम आपको मज़ीद भी अपडेट करेंगे। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।